मैं आर्ति वालमिक और ये है ग्राम साथपूर जिसकी जन संख्या है 500 वोटर और इसी ग्राम साथपूर में बाड़ नमबर एक में रहने वाली गेंड़ावाई अहिरवार इस समस्या से पीड़ी थे कि उसे जब लेटरिंग बातरूम जाना है तो वो इस रोट की वज़े से जो गढडे हैं बड़े बड़े और जो नरैया भरी रहती है इसके सामने वो असमर्थ है हमें बहुत द्लंक्त क्लीव है क्या समस्या है रोट की गब्ते हैं सबवए सबल टक लीव है हरिकबाद की तक लीव है हमें आप लोग यहां कितने साल से रह रहे हैं तुए hours तो अभी आप लोगों ना कुछ आवेदन लगाया है लगाया है कुछ सुनाई हुए यहां पुराना मदलवे पत्थर का रोट था तो उसमें अब खराब हो गया है और वहां पर जाने में बहुत दिक्कत बनती है कच्चा रोट कहां से कहां तक है वो एक माता का चबूत रहे वहां से में रोट तक है यहां से पानी भजने के लिए जाते हैं तो तेंगरों के बर गपते हैं और रोट के बाजू से एक नराया है ना लगाया है चोटा सा तो वहां गपते हैं यहां से निकलने में आपको क्या पारिशानी आती है क्यों लगता है क्यों लगता है क्यों हमको तो पूरो रोट चान है और रोट के किनारे पे पुलिया भी चान है नाला पे तो नाला पे पुलिया क्यों चाहते हैं आप निकलतान नी मनाती है पानी बहते रहती है कम से कम तीनक गेराई को तो आपने इसके लिए कभी कहीं आवेदन किया है किया सिर्पंच मों किया है कोई सुनायनी कर रहाए है इस और पिछली साल करो खोनी और शी जैस्की साल करो खोनान दी आप क्या चाहते हैं और यद्ड़ करों crash लापना हमाच पयरी तो निकर गए अब बच्चोखों च δεν इंश्वेध सक्षिक का छी एत बदलाव के लिए प्रभावित लोगों से मेरी अपील है कि इन फोन नंबर्स पे फोन करें और अपना दवावना श्रीमति प्रभावाई जेनका जो की सग्रामसाथपूर की सरपंच है जिनका फोन नंबर है दूसरा फोन नंबर है बिलोक कारपाला नधिकारी महोदाई जी का जिनका नाम है आर जी अहिरवार जिनका फोन नंबर है इकानवे उन्न्यासी इक्यासी पैसाट अठाइस मैं आरतिवाल मीग बटिया गरजिला दमो मध्य प्रदेश से इंडिया अनहाट के लिए झाल के लिए झाल के लिए झाल के लिए झाल के लिए आर जाम है झाल झाल